तो दोस्तों, वेलकम टुमाई यूटिप चैनल नए ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ मेरे एक सबस्क्राइबर ने मुझसे रिक्वेस्ट करा है मैं उसके रिक्वेस्ट पर ये वीडियो बना रहा हूँ उसने कहा है कि लॉग बेस टैन पर E की value निकालनी है scientific calculator के इस्तिमाल करके बहुत असान है कुछ नहीं करना है सबसे पहले आपको calculator on कर लिया फिर आपने ये log base 10 का की होता है log base 10 का की दबाया आपने उसके बाद shift दबाया उसके बाद ये जब आप shift दबाओगे उसके बाद आपने 1 दबाया तो ये आपको दे देगा log base 10 पे E की value अब हमें गलती का कर देते हैं लोग log base 10 पे E की value चाहिए shift भी दबादिया E भी दबादिया equal to का sign लगा देंगे तो syntax error आजएगा याद रखना एक बार दुबार से बता रहा हूँ क्या करना है सबसे पहले calculator on कर लिया log की press की उसके बाद shift प्रेस करा उसके बाद E दब प्रेस करा उसके बाद 1 प्रेस करा उसके बाद equals to का sign ये आ गए आपकी log base 10 पे E की value कितनी value 0.43429 4481 ठीक है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेरे YouTube चैनल को सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें कमेंड करें शेयर करें ठीक है